दोस्तों, हम सुबह से लेकर शाम तक काफ़ी मेहनत करते हैं ताकि हम अपने और अपनों के लिए पैसे कमा सकें। लेकिन ऐसे बहुत कम लोग हैं जो अपने पैसों को अच्छे से संभालना जानते हैं। इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने पैसों को कैसे संभाल सकते हैं और मैनेज कर सकते हैं, साथ ही अपने पैसों को कैसे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, हम लोग सुबह से शाम तक भाग दौड़ में लगे रहते हैं और बहुत मेहनत करते हैं ताकि हम पैसे कमा सकें, लेकिन मनी मैनेजमेंट करना बहुत ही कम लोगों को आता है। और प्रॉब्लम यह है कि अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं या इंजीनियर बनना चाहते हैं या कुछ और करना चाहते हैं तो इन सब चीज़ों के लिए कॉलेज मौजूद है। लेकिन अगर रियल लाइफ में मनी मैनेजमेंट की बात की जाए तो ऐसा कोई सोर्स मौजूद नहीं है जिससे आप मनी मैनेजमेंट सीख सकें। Number one, start investing as early as possible. Start investing as early as possible. जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ज़िंदगी में दो स्किल ऐसी हैं जो आपको ज़रूर आनी चाहिए। वो है मनी को बचाना और मनी को इन्वेस्ट करना। और ये दोनों स्किल्स आपको तभी आएँगी जितना आप इनको करेंगे। तो जब ये दोनों स्किल्स करने से तो जब ये दोनों स्किल करने से आएँगी तो तो क्यों ना आप इन्हें जल्दी करना शुरू कर दें। तो जितना जल्दी हो सके आप अपने पैसों आप अपने पैसों का एक पोर्शन को बचाना शुरू कर दें। अक्सर जब हम स्कूल में होते हैं तो उस समय हमें जो पॉकेट मनी मिलती है हम उसे बचा लेते हैं, क्योंकि उस समय हमें कुछ खास चीज़ चाहिए होती है तो हम उसके लिए थोड़े थोड़े पैसे बचाते रहते हैं और फिर आखिर में जाकर उसे खरीद लेते हैं। हम में से ज़्यादातर लोगों ने बचपन में ऐसा ज़रूर किया होगा, इसलिए आज आप जीवन के किसी भी पड़ाव पर क्यों ना हो, आज से ही पैसे बचाना शुरू कर दें। इसलिए इसलिए सबसे अच्छा टाइम है कि आज से ही शुरू करते हैं। जब आप जल्दी शुरू करते हैं तब आपको एक और कमाल का फ़ायदा मिलता है और वो है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। तो जब आप जल्दी से तो जब आप जल्दी से करना शुरू कर देते हैं और जल्दी इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं तो आपका पैसा भी ग्रो करता है और फिर धीरे धीरे करके अगले कुछ सालों में आपको पावर ऑफ कंपाउंडिंग का पता चलने लगता है। Number two, don't make your investment decision based on social media hype. आपको जब भी इन्वेस्टमेंट करना हो तो आप कहाँ इन्वेस्ट करेंगे और कितना पैसा इन्वेस्ट करेंगे, इस बात का डिसीजन लेना। सोशल मीडिया पर किसकी हाइप बनाई जा रही है, इन्फ्लुएंसर किसके बारे में बात कर रहे हैं, इसके हिसाब से कभी मत करिएगा, क्योंकि हर साल कुछ ना कुछ नया होता रहता है। कभी स्टॉक्स होते हैं, कभी शायद प्रॉपर्टी का कभी शायद प्रॉपर्टी का सेक्टर बूम होता है। पिछले कुछ महीनों से क्रिप्टो या एनएफटी जैसी चीज़ें चल रही हैं। हर छः महीने या साल के बाद कुछ ना कुछ नया आता रहेगा और एक नई हाइप होगी। आपको लगेगा कि इंटरनेट पर सब एक ही चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं और आपको भी पैसा वहीं लगाना चाहिए। लेकिन हमेशा इस बात को ध्यान में रखें कि वहीं पर इन्वेस्ट करें जिस बारे में आपको नॉलेज हो और जहां पर आपका कुछ कंट्रोल हो। एक दो सक्सेस स्टोरी को देखकर अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन मत बनाना। कुछ लोग होंगे जिन्होंने प्रॉपर्टी में पैसा कमाया होगा, कुछ लोग होंगे जिन्होंने स्टॉक मार्केट से पैसा कमाया होगा, कुछ लोग क्रिप्टो की मदद से करोड़पति बन गए होंगे, लेकिन यकीन मानिए कि लाइफ में हर एक सेक्टर में कुछ सक्सेस स्टोरीज होंगी, लेकिन वो लोग क्यों कामयाब हो गई उसके बारे में अगर आप डिटेल में देखेंगे तो आपको बहुत सी बातें और भी पता चलेंगी। तो सिर्फ एक दो सक्सेस स्टोरी या सिर्फ एक दो करोड़पति लोगों की वजह से अपना डिसीजन कहीं पर इन्वेस्ट करने का ना बनाएं और कभी भी अपना पूरा पैसा किसी एक जगह पर इन्वेस्ट ना करें। ये आपको डिसाइड करना है कि आपको अपनी टोटल इन्वेस्टमेंट फंड का कितना परसेंट कहाँ लगाना है। अगर लगाना भी है तो पहले इस बात का ध्यान रखें कि वहीं इन्वेस्ट करें जिस बारे में आपको जानकारी है। और इसके अलावा अगर आपको किसी रिस्की या बड़ी जगह पर इन्वेस्ट करना भी है तो आपको अपना पूरा पैसा नहीं लगाना है। Number three, track where you spend your money. आपके पास हर महीने अकाउंट में कुछ पैसे आते हैं, लेकिन वो जाते कहाँ हैं ये आपको पता होना, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता ही नहीं होगा कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है तो आप इंप्रूवमेंट कैसे करेंगे। तो ये रूल बहुत ही सिंपल है। ये आपकी हेल्थ के लिए भी है, ये आपके बिजनेस के लिए भी है। जिस चीज़ को आप मॉनिटर करते हैं या जिस चीज़ के बारे में आप बार-बार जानकारी लेते रहते हैं या उसे चेक करते रहते हैं, वो चीज़ आपकी, वो चीज़ आपकी बेहतर होने लगती है। तो जो भी पैसा आप खर्च कर रहे हैं, फिर चाहे वो थोड़ा पैसा हो या फिर ज़्यादा पैसा क्यों ना हो, आपको रोज़ाना उसकी लिस्ट बनाना ज़रूरी है कि पूरे दिन भर में आपने पैसा, आ, आपने अपना पैसा कहाँ और क्यों खर्च किया। आपको शायद याद नहीं होगा कि जब हम छोटे हुआ करते थे उस समय हमारी मम्मी डायरी के पीछे लिखा करती थी, उन्होंने सौ रुपये यहाँ खर्च किए, पचास रुपये वहाँ खर्च किए और इस तरह हर दिन का रिकॉर्ड बनाया करती थी। तो जब आपके पास डेटा होता है तब आप उस पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो आज से ही डेटा बनाना शुरू कर दीजिए और ट्रैक करिए कि आपका पैसा आखिर जा कहाँ रहा है। Number four, never do expenses to show off. कभी भी दिखावा करने के लिए खर्च मत कीजिए। कुछ कुछ खर्च बहुत बड़े होते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप अपने घर को रेनोवेट करना चाहते हैं, नई कार खरीदना चाहते हैं या नया फ़ोन खरीदना चाहते हैं, आप अपनी शादी धूमधाम से करना चाहते हैं या किसी महंगे हनीमून पर या किसी हॉलिडे डेस्टिनेशन पर जाना चाहते हैं या कोई महंगी चीज़ जैसे कि लैपटॉप वगैरह खरीदना चाहते हैं। इन सब चीज़ों पर आप उतना ही खर्च कीजिए जितना आप संभाल सकते हैं या जितना आप मैनेज कर सकते हैं। सिर्फ रिश्तेदारों को इम्प्रेस करने के लिए या फिर पड़ोसियों को दिखाने के लिए अपना पैसा खर्च मत कीजिए, क्योंकि अगर किसी के पास बड़ी कार है तो आप भी बड़ी कार खरीद लेंगे, या किसी के पास महंगा फ़ोन है तो आप भी महंगा फ़ोन खरीद लेंगे। और लोगों को इम्प्रेस करने के लिए ज़बरदस्ती खर्चा मत बढ़ाइए और कभी भी अपनी लाइफ की लग्जरीज को पूरा करने के लिए पर्सनल लोन ना लें। होता यह है कि आप किसी और को इम्प्रेस करने के लिए अपने एक्सपेंसेस से बाहर चले जाते हैं और फिर आपका लोन हर महीने ड्यू होता रहता है और फिर वो आपके ऊपर बर्डन बनता रहता है। इसी तरह से क्रेडिट कार्ड की भी बात है। क्रेडिट कार्ड आपको तभी रखना चाहिए जब आपको उसको हैंडल करना आता हो। Number five, keep your friendship and investment separate.
अपनी दोस्ती और इन्वेस्टमेंट को अलग अलग रखिए। मान लो कि आपका दोस्त ने कोई नया इंश्योरेंस कंपनी ज्वाइन की है तो तो आप भी वो इंश्योरेंस खरीद लेते हैं ताकि आपके दोस्त को बुरा ना लग जाए, लेकिन आपको उसकी ईएमआई सालों साल देनी पड़ेगी। इसी तरह से आपके किसी दोस्त ने कोई प्रॉपर्टी या नया बिज़नेस शुरू किया, लेकिन आप दोस्ती के चक्कर में कभी भी अपना कोई इन्वेस्टमेंट ना करें और जब भी इन्वेस्टमेंट करें तो अपने हिसाब से सोच विचार करके ही अपने पैसों को इन्वेस्ट करें, ना कि अपने किसी दोस्त को इम्प्रेस करने के चक्कर में अपने पैसों को इन्वेस्ट करें। क्योंकि अक्सर हम ऐसा कर तो देते हैं, लेकिन बाद में हमें पछतावा होता है, क्योंकि हमारा दोस्त तो कुछ सालों के बाद अपना काम बदल लेता है, लेकिन हमने जो पैसे इन्वेस्ट किए होते हैं उसके चक्कर में हम फंस जाते हैं। इसलिए फिर चाहे वो इंश्योरेंस कंपनी हो या कोई बिज़नेस हो, आप अपने पैसों को हमेशा सोच समझ कर ही इन्वेस्ट करें, ना कि किसी की देखा देखी या किसी और के चक्कर में अपने पैसों को इन्वेस्ट करें। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को अभी से एक लाइक कर दें और हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आप कोई भी वीडियो कभी भी मिस ना करें। धन्यवाद।